जिन शक्सिस में आपके मुलापाद करवाने जा रही हूं वो किसी तारफ की महताज नहीं क्या क्या आप भी किसी सियासी जमाद के साथ मुलसा लिख रहे हैं? नहीं मेरा अलहम्दलेला किसी पॉलिटिकल पार्टी से कोई तालब नहीं है लोगों के हुकूक को लेने में अगालतों में जिन्दगीया बल्के उनके वलाद की जिन्दगीया भी लग जाते हैं असलाम अलेकूं मैं हूँ आपकी होस्ट आईशा हैदरबाद नियूज से आप देख रहे हैं प्रोग्राम लेट्स टॉक विद आईशा रफी जी हाँ आज जिन शक्सित में आपके मुलाकात करवाने जारी हैं वो किसी तारफ की महताज नहीं माशालाव वो बहुत मखशूर शक्सियां था हिदरबाद की जी हाँ सर इमदाद अली उनर एड़ूकेट सुप्रीम कोट सिवल हॉस्पिटल मैनेश्मेंट बोर्ट फॉर्मर प्रेजिडेंट हैदरबाद तार असलाम लेकुम सर वाइम स्लाम कैसे हैं आप अलहम बलाद आप कैसी हैं अलाका शकर सर आपने बारे में कुछ अबने बताईए क्या बताऊं बस चोटा सा फॉफाहिल है हिदराबाद में बर्थ हुई है और हिदराबाद से ही तालीम लिये है प्राइमरी सेकंडरी और यु में गुडियों करने के बाद इ ple ca वकालत करने करने के बाद फोरा अरश वकालत में गुजारने के बाद पिर बार के जो बार की सासद होती है पॉलिटिक्स बार Gay हुख लिए के दर्म्यां तो तूसमे में जॉइम्ट स्केर्टी मैंनेजिन कमीटी का मेंबर अर जिसके हैं है अधराबाद बार का और इस वक्त बाहिसे थे वकील के सीम सिंसाब ने में अच्पितल्स मेनेजिंग बोर्ड का मेंबर भी मुनतकब किया है आधके बार के लिए लिए जो आपके सर्वच से रहीज आप उसके बार महें बताः जी जी इटाध बार के लिए परो ये कि मैं भáसित ए निए easiest कीजिए के विटेशियते तो, उने रुनेस्टी के साथ, और बड़ी महनत और लगने के साथ, ले रिए लगन variance कोशिश किये कि मैं में पहुनू करूँ उसके बाद बार के ओदोदार के हिसे जिसे जाइन सेकेटी जनल सेकेटी और मुटल प्रेजिडन्ट के ओदों पे मैंने बार हिदराबाद बार में मैंने हमेशा कॉमपोटिशन की तरफ मेंने मेरा ध्यान रहा है कि हमारी हिदराबाद बार जो है वो कराची बार से कॉमपटेशन करें लाहूर बार से कॉमपटेशन करें जो पाकिसान की बड़ी बड़ी बार है तो क्योंके हिदराबाद बार सिंध की सेकंड लार्जेस्ट बार है तो इस वह से मैंने देखा कि उसमें स्वा एक बार रूम और एक सिटिंग एरिया के और कुछ भी नहीं है तो फिर मैंने यहां पर शॉप्स जो है वो उनकी तामीरात करवाई ताकि उसका रेंट जो है बार को मिले मैंने टी सी एस की ब्रांच वहां करवाई आज तो वहां पर एक और बी कॉरियर सर्विस है वहां पर इसके लावा मैंने वहां पर बैंक्स की जो एटियम सर्विसेज हैं वो हायर कराइं ताकि उसमें इंकम भी और वकला जो है वो फैसिलियट भी हो बारोंस की बड़ी यूज बारोंस बना कि उसमें सबसे जादा अच्छे से अच्छे चीजें और इसके इलावा मैंने बाहर में अकैडमिक कोर्सिस बोट कराएं जिसमें लॉयर्स की ट्रेंडिंग का मुक्तलिफ लॉयर्स के साथ और जो सिन जुडिशल अकैडमी हैं जो जजिस को ट्रेंडिंग करवाते हैं उनके साथ भी मै क्योंकि जब तक लोयर स्किल्ड नहीं होगा तब तक वो अपनी वकालत में महारत नहीं हासल कर सकता तो अचासर इसी के साथ एक और जालना चाहूंगी बात कि आपको सीम साहब ने जो अभी सिविल हॉस्पिटल मैनेजिंग बोड कमेडी मेंबर किया तो इसकी क्या सर्वेसेज इसके लिए आपका शोबा क्या काम कर रहा है है तरबाद के लिए हॉस्पिटल के आप क्या रुजहान देखते है कि किस चीज की जरूरत है इस पर मसकी लिए एक तो इसमें मैंने यह जो म एक शहर का MPA एक शहर का Renewal Lawyer और जो LAMS के जो वाइस चांसलर है वो उस कमेडी के मेंबर है वो उसको फंड्स उसकी एक्टमेंट्स उसकी चीजों को सुपरवाइस करते हैं और तो उस हवाले से मैंने एक वहां पर जो कमेडी के ज़ इजलास था बोड का उस बोड के जला कि यहां पर शफिझ नहीं है तो यहां से स श्क्र से और जहां नावाप शहाओस इस दो, यहां अईusha आपके से लोग आते हैं अग हूसरी साइपूस भीम सुनाओ करDas है रख बर यहां अग्या था Elogया के सैनमे हमने का लगश Лवां सने कर बनाएं पो हुआ पकर लाहं कर कुछ उदर कुछ उदर कुछ उदर ताके और यह एक नहीं हॉस्पितल भी बन जाएगी तो वोड में अप्रूव किया है मेरी इस रेकोजिशन को गॉम्मेंट को भेजा हुआ है इंशाला मैं समझता हूँ और कि यह गॉम्मेंट इस तरह का फैसला करेगी तो बहुत अच्छा काम कर रही है कि यह बड़ी अच्छी बात बताई क्यूंकि यह भास मेरी भी नॉलिज में नहीं थी कि वांशाला गॉर्मेंट इस तरह काम करिये कि आप लोगों को भी हायर किया है कमीटी बने है इसके बार में मुझे मालूमात थेंगी बहुत शुक्रिया आपन करें क्या स्कूप है जी जी वकालत लेंगे 2007 का आप इसलिए नाम ले रही है शायद चोधरी इफ्तिकार साथ की के लिए यह जो लीगल फैर्टिनेटी जो तहरीक चली थी जो है अगेंस्ट उस्वत के जो थे प्रेजिदेंट तो बहराल उसमें देखें उससे पहले वकला का थोरस जो प्रोफेशनल कराक्टर था और दोजार साथ की तेहरीक के बाद प्रोप्णा कुछ सेयसत में भी इन्वाल हो गए तो फड़क थोरसा ये आगया है वैसे में बिलीव करता हूं वकला का प्रोफेशनल जमने और पॉलिटिक्स जो है वो एक अलग चुबा है और एक अलग सर्विसेज हैं, लीगल सर्विसेज एक अलग हैं, वुकला का तोरा माइन और अप्रोच जो है, वो पॉलिटिकल हो गई है, और वो प्रोफेशनल्जम थोरा सा कम हुआ है, मगर खतम नहीं हुआ है, शर्वे, आप से कौर बात जरजना चाहूं कि पॉलिक्स का नाम हम मौजूद हैं, सर के साथ हम लुकी ही बाते करेंगे, आप लोग सोच रहंगे, क्युम्के हम इतनी इंफॉर्मेस्टेव हैं जो है आज वीजो आप लोग को प्रोवाइट कारे हैं, सर से मैं जानला चाहूंगे, सर इक हमारे कानून में, किन-किन चीजों की तर्मीम की ज प्रहूआ की है, एक प्रृS Noble के दर्मिज के दर्मियां जो वरासत का इशुज होते हैं, अब इसमें स्पीडी ट्रायल की जरूल रहते हैं, जिसाधर जोगों के बास के अदालतों में जिंदगी अबल्के उनके ओलाद की जिंदगी ऐा बलके उनके उलाद की जिग जिए जिसे एक स्पीड ट्राइंल की जफार्ट जिस तरह सरा शाइट खुरसा साहब अरौसा आप किन और स्पीडिनन प्रोसिधिंग सोती हैं करा किस फेसला हो जाएगा। श सी जफल ट्राइल के भी सितरह की से उनी चाहिए जिस तरह आप देखें कि किछ सिस्टर्स कुछ भेने होती हैं जिनको भाई डिप्राइज करते हैं प्रापरटी से और उनके उसमें बारा बड़े फैसले भी हुए है स्प्रीम कोर्ट के उसमें स्पीडी ट्रायल स्पेशल कोर्ट की ज़रूरत है उसमें गुर जो जुडिशरी है। इसमें जिसने गुर्षण जा मेश्किला जिए ज़रूरत NOT E 듯 जुरूरे ज़िए हैं को सीनियर ज़रूरत जाप पसे स्पेशल ट्रायबिनल होना चाहिए जो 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 बेहनों को या खवातीन को डिप्राइब करते हैं, बेवा को डिप्राइब किया जाता है, तो इस तरीके से उनके लिए स्पीडी अब वो एक तो उसके साथ भाई जलुम कर रहा है, या सुसराल वाले जलुम कर रहे हैं, और उपर से अदालतों में आके लॉयर इंगेज करें, फिर लॉ फिर होनी चाहि monks को होनी चाहिं है special tribunals होना चाहिए a Music cell यह where एक मालक मे ​ अध्यूय मौं कराय पर देगा है, तो अब कि अगर वो खceğाए अदा करता हैτα zijn अगर जान प्रिफूर्ट जाता है गो डिफॉर्ट में चला जाता है तो इसकी रिकावरी जो है ऐस रेंट कंट्रोलर जो जगा खाली कराता जो पर जगा खाली modifier कि नहीं क्या बाइऊ को पड़े के लिए जो रेंट उसके लिए को जान वे उसके लिए पिर इसको दूसरे मुंकरदमा लडना पड़ेगा वकीर उनिज करना पड़ेगा फिर उसको उसको कोड में जयाना पड़ेगा उसके ख़राजात गडा करने पड़ेगे डिए।aire अब अब आप अब आप अजया है जैसे शरही हुकुम भी है कि आप एक चीज खरीदे है तो दो चार दुकानों से खरीद जांच के समझ के उसके बाद लेते हैं तो देखें आप डॉक्टर और लॉयर के लिए भी यह के जो प्रोफेशनल सीनियर और जिसका नाम और अच्छाई वो आप विजिट करेंगे तो आप जहां आपका दिल मुतमिन होगा मैं समझता हूं जो आप वो समझेंगे के वो आपके लिए बहतर होगा पर अच्छी के सर साथ ही एक और सवाल है सर ये एक अगडाबाद के स्ट्रॉक्चर को आप कैसे देखते हैं किया मैदर अच्छाला है। अच्छाला है है आप है लिए बहुत काम कर चुके प्रॉपर्टी के हवाले से इफरेंड ढॉवस पर तो थोड़ा ज़हें सब्सक्राइबpingाश टो थेपूरियोग भीन ओंड ए शाहें अभर। तो घ्यज ज्योर्प रुटे चाह। इवे जा इवे रोड जहां ट्रॉम चलती है जहां पर बरतानिया वी ब्रॉम में बुर। कार चलते हैं, बाकी रोड ऐसे हैं कि सिर्फ साइकल और वाक करते हैं, अब जैसे हमारा आटोबान रोड है, यहां पर ट्राफिक की कोई जरूरत नहीं है, एक जगा एक पार्किंग हो जाए, उसके बाद सारा रोड बंदा वाक करता है, तो यह एक इसी इन्वार्मेंट कर सक हैं, इन्फराच्ट जो भी डैमेज हुआ हुआ है, सफायों की यह वो इनकी सक जरूरत है, इसका सिर्फ गौर्मेंट फंड देगी, इन्फरास्ट्रेक्चर बहतर से बहतर हो सकता है, दूसरे चीजें स्टेकोलडर्स हम खुद भी हैं, हम खुद अगर सफाय का ख्याल नह लुकसान हमारा है, सर आपने अभी एक लौ फर्म मनाई है, रसूल बख्ष उनर फर्म, लौ फर्म, तो सर उसके हवाले से आप हमें थोरे सा बताएं, देगे जी, बार काउंसल में एक तो इंडिपेंडेंट रिस्टेशन होती है, इंडियुवल एद लॉयर, रिस्टेशन तो भचल बटालत करेगा, एक जाम्या तरीके से अगर आप 2-4 फर्म बढ़ी है, तो लुकस्तरट करवाना जरूरी होता है, तो मैंने वो फर्म रख्ट करवाई, मगर उसका टाइडल मैंने अपने नामसे नहीं रख आपके अपने वालत साब के नामसे घखने, मेर के मेरे साथ हैं मेरे बड़े हैं तो मैं क्यूंकि मैं सब कुछ उनकी वज़ा से हूं तो मैं उनको ट्रेविट देने के लिए उनके नाम से ताकि उनका नाम हमेशा रहे और तो इस वज़ा से मैंने उनके वालिज साब के नाम पे रॉल्बशनरth लौफरम प्रेड़रिबात करोई और आन ऐन की अपनी खिदमातं ही था और उनकी पांसल के डोतफृ में तरज्माट्स में बीचाई है और वो बार कांसल के दो तफ़ा मेंबर भी रहे हैं और अंग वकालत में भी एक गरीब सिफत वकील होते हैं हम जैसे मेरे जैसे नहीं वो गरीब सिफ़त बहुत मुटसद बड़े हमदर्द जो है वो इस तरह की वकील रहें उनकी यह भी कित्मात है उनका आने वाले कर्ल में क्या फ्यूचर है उनके बारे में कुछ उने गाइड करें क्यूंके अभी लौग बहुत कम लोग पढने लगें यह कुछ इसे रहे लेकिन आपको लगता है कि इस फील में आना चाहिए लेके पहली बात तो स्टुड़न्ट दो किसम के हैं एक पहले इसको एक साइड बिजनस के तोर पे के एक साइड में एविनिंग प्रोग्राम होता था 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 तो वो होता था अब सुप्रीम कोट के हुक्म के बाद यह अब पांग साला हो गया है अब बच्चा जो इंटर करता है यह A-Level, O-Levels करता है वो डारेक लो में एड्मिशन लेता है तो आज के बाद का जो फ्यूचर है आज दस साल बीस साल के बाद इस साल के बाद इस फ्रेटिनिटी में अच्छी क्रीम आती जाएगी क्यूंकि उसमें पेले L.A.T. आता है हायर एजुकेशन कमिशन से लो कॉलेज में एड्मिशन के लिए वो लो के बाद वो लो गेट देगा फिर हायर एजुकेशन कमिशन के टेस्ट देगा फिर वो इसकी बार में एंट्री होगी तो मुस्तक्बिल आज बहुत एरियाज आगे हैं वकालत के अंदर सिर्फ एक जनल प्रैक्टिस नहीं रही एक क्रिमिनल साइट, सिविल साइड, लीगल आफिसर्स, बैंक्स में लीगल आफिसर्स, तो मुक्तलिफ एरियाज हैं बहुत वास्ट फिल्ड आगे हैं आइंदा का मुस्तक्बिल बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, तो क्योंके देखें आप सिर्फ जॉब करना और इनमें आप सिर्फ ये लोग बचे अ इसको बहुत अच्छा है, और अगर महनत और सच्चाई के साथ जह हैं इमानदारी के साथ लगन के साथ हम जह हो कानून को पढ़ें और इसको इंपलिमेंट करें और एक और बात भी हैं कि हमें हमारे हुकूप जो है वो पाकिस्तान का आइन देता हैं हमारी लोग लेवल प जो पता हो कि मेरे हुकूप क्या है यानि एक लोग यह तालीम भी होनी चाहिए शुरू से ताकि बच्छों में इंटरस बी डिवालेप और उने राइट्स के बारे में पता हो बिल्कुल शुक्रिया सर आप हमारी है जो है नहीज़ देना चाहेंगे कि अभी हम मैं अपने अठक्ति अचचों करने लगें और हम चाहिए म्यरा ओंति शेक्षित ने अजया आपको अच्छा मैसेज दीजिए पीस तीस मेरा मैसेज यह च्ति नहीं है कि आप अपनी शक्सियत में इंसाफ करें इस शुरू मुरा इंसाफ करें आप यह ना संज्जें शुरू में इंसा करेंगा नई आप ने खुद भी इनसाफ करना अपने रिष्टों में आप किसी जा रहे हैं रोड पे कोई बंदा जा रहा है उसको एकसेस दे दें आप चला जाये ना मगर वो क्लैश हो जाता है तो आप हर हैसित में इनसाफ करें एजा पाकिस्तानी की हिस्ट में भी आप इन आप इनसाफ सिर्फ कोटों के उपर लगाएं आप खुद भी इनसाफ करें बहुत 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 शुक्रिया हमारे साथ मौडू थे एड़ोकेट सुप्रीम कोट और यही में आप लोगों से इजाज़ चाहूँगी साथ इसके खुश रहिए मदबत तोच रखिये